हलो हाई नमस्ति सलाम से स्ट्रियोकाल मैं हूँ प्रगती और आज मैं शेयर करने वाली हूँ आप सब के साथ एक स्पेशल सीक्रिट बीन्स की सबजी इसे बनाना है बहुत ही आसन और बहुत ही कम ताइम में यह बन भी जाती है और इसे हर एक एज क्रुप के लोग पसंद करेंगे I mean बुड़े लोग भी पसंद करेंगे और बच्चे भी इसे पसंद करेंगे बैकिस नॉर्मली क्या होता है बच्चे बीन्स की सबजी वेगरा यह बहुत ही टेस्टी बनती है, इसे हर एच गृप के लोग पसंद करेंगे और इसमें जादा तेल मसालों का यूज नहीं होता है, जादा तेल मसाला आद नहीं होता है, इसके वज़े से यह बहुत हेल्डी भी है तो चलिए, देखते हैं कि इसे कैसे बनाना है So, यहाँ पर मैंने बीन्स लिया है, यह 250 ग्राम बीन्स है, जिसे मैंने बहुत फाइन चॉपिंग करी है बहुत बारीग कट किया है मैंने इसे, यह नमल साइज आनियन है, इसे भी मैंने कट कर लिया है यह दो हरी मिर्च है जिसे मैंने बहुत बारीक कट कर लिया है यह अद्रक है इसे भी मैंने बहुत बारीक कट कर आ है और यह कॉरियंडर लीव है मैं पस बहुत फ्रेश कॉरियंडर लीव नहीं थी जो थी मैंने उसे कट कर लिया है में अन्मक है आप अच्छा डाल तो चलिए अन्मक है करते हैं यह अच्छा अन्मक है अच्छे में चल्चा करना घरा आट करें देडें कि अच्छे से और फिर उसमें हम आद करेंगे धन्या की पत्ती मैं सबसे पहले आख करूँ गर्णे हरी मेर्च, सो यह मैंने धन्या कि पति आख कर दिया अब मैं तेल में । एट कोई जिणजर अधरัक्रकाश realities, अब में इस ने आख कर दिया कुए हरी मिर्च, आब देख सकते हैं कि धन्या कि पति हंद हल्क़ी crisp, अब एसमें आथ करूंगी चोपके हुए बीम्स आथ कर दिया है अब में अधर कड़िंगी कटे हुए प्यास अनियने अच्छ मिक्सकिश अब मैं दो आट करोंगी लुट है यहां ड्रे psychological में आच्छ्छ किर सब इस बीन्स की सब्जी में आपको ना ही हल्दी डालनी है और ना ही कोई मसाला दाना है सिर्फ नमक और कालिमर्च सिर्फ यही बढ़ता है और कुछ भी नी बढ़ता है इसमें और यह बहुत टीस्टी बनती है आप इसे बहुत इंज्वाइ करें विकिस मेडी फैनली में तो सारे लोग बहुत पसंद करते हैं सबसी को तो 5 मिनट हो चुके हैं देख लिख्ले है अब-अच्छ इस लगातिया है थे 5 मिनट और ऐसी द førी को महीं दख्यपकाएंगे पाँछ मिनट हो चुके है और मैं अब देखती हूँ है पूरी तरीक पे जो बीम से वह पक चुकी है अगर आप इसे और थोड़ा चाहते है जो दो-थेन मिनट और आप इसे थखके रख ले मेरी सबजी पूरी तरीके से यहां पे पक चुकी है मैं गयास बंद कर दे रही हूँ और अब हम इसे सर्फ करेंगे यहां पर मैंने बीन्स की सबजी बीन्स की सबजी को सर्फ कर दिया है आप इसे रोटी के साथ चावल के भी साथ खा सकते हो यह ड्राइ है ऑफ आप इस सबजी को आप मतब चावल के भी साथ खा सकते हो और रोटी के भी साथ मैं तो इसे रोटी के साथ खाना पसंद करती हूँ बत मेरी सिस्टर है वो उसे इसे चावल के भी साथ खाना उससे बहुत अच्छा लगता है तो ये थी मेरी secret, as well as special beans की सबसी और ये बहुत simple है बनाना, आप इसे बना सकते हो, बहुत असानी से बना सकते हो बहुत कम time में बन चाती है, आप इसे breakfast में भी खा सकते हो लंच में भी खा सकते हो, डिनर में भी खा सकते हो इसमें जादा तेल, मसाला, यह सारी चीजे भी नहीं है तो सबके लिए अच्छी है, बुड़े लोग भी इसे खा सकते हैं और बच्चे भी इसे बहुत पसंद करते हैं आप भी इसे ट्राइ करो, बनाओ, बहुत सिंपल है बनाना Okay, so, अगर आपको और भी इसे वीडियो चाहिए, so, comment करके बताओ Like करो, comment करो, share करो और अगर आपको और भी इसे वीडियो चाहिए, so, please, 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 comment करके बताना कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी, तो ये भी बताना और अगर आपको और वीडियो स्टेगे, तो यह भी कॉमेंट करो मैं तो चली अब इस सीक्रिट स्पेशल बीन्स की सबजी को खाने के लिए और आप भी इसे ट्राई करो, बनाओ, खाओ और इंच्वाई करो, तो लाइक, कॉमेंट आद शेर और अबस्टर अबस्टर चानल, थियुँ